कॉंग्रेस पार्टी का ये डेलिगेशन अभी चुनाव आयोग से आया है बाहर, हम दन्यवाद करते हैं चुनाव आयोग का कि उरोने बहुत अल्प समय में हमें जल्दी से जल्दी मीटिंग और कंप्लेंट अपनी दोहराने और बताने के लिए व्यापक रूप से समय दिया हम आशा और विश्वास करते हैं कि ठोस कदम जल से जल उठाए जाएंगे, मैं संक्षेप में आपको बता दू, सत्रा कंप्लेंट्स हैं हमारी चार्ट में, सत्रा, मैं सिर्फ तीर या चार के बिंदू बताऊंगा आपको समय बचाने के लिए, सभी बहुत गंभीर हैं और सभी हमारे मूल सिद्धान्त जो इस स्वतंतर भारत के हैं, उनका उलंगन करते हैं, उन पर आगात लगाती हैं इसलिए ये आवश्यक है कि जिसको हमने समविधानिक रूप से एक पुलीसमेन बनाया है, संग्रक्षक बनाया है, इस पर्टिकुलर ख्षेत्र का, आधिकार ख्षेत्र का, वो तुरंत, ठोस, सही और सपष्ट एक्शन ले क्योंकि ये हमारे समविधान के सभी आत्मा के जितरे भी प्रावधान हैं, उनके बारे में है, सबसे पहले है हमारी कंप्लेंट नंबर 17, इस देश के, और मैं बहुत आधर के साथ कहता हूँ, हमारे प्रदान मंत्री भी है, इस देश के प्लान मंत्री है और मैं वास्ता में उनका आदर करता हूँ क्योंकि बहुत बुखर वक्ता हैं, प्रकर वक्ता हैं, मैं हाद जोड के उनसे कहूंगा, कि उन्होंने इस प्रकार का वक्तवियक कैसे दिया, नहीं देना चाहिए, और चुनाव आयोक को इसके उपर तुरंत एक्षन लेना इसमें, मैं इसको बद्दा मानता हूँ, मैं इसको दोराओंगा नहीं, लेकिन इसके चार-पाँच तत्वा आपको याद दिलाओंगा, जिसको हमने पूरी तरह से चुनाव आयोक के सामने रखा, इसमें एक समुदाए, एक धर्म का स्पष्ट नाम के साथ विवरन है, सपष्ट रूप से कहा गया है, कि वो समुदाए, इस देश की अल्प रिसोर्स को हडप सकता है, हडप लेगा, कॉंग्रेस उनको दे देगी इस प्रकार के अल्प रिसोर्स, उस समुदाए, उस धर्म को, नमबर तीन, उस समुदाए, उस धर्म को घुस पेटियों के साथ बराबर में जोडा गया है ये बड़े स्पष्ट शब्दे प्रकाशित शब्दे आपके सब चैनल्स पे हैं आपके सब प्रकाशित पर हैं नंबर चार ये कहा गया है कि इसका आघात भारत के हिंदू दर्म के कई जो बहुत स्थापित सिंबल्स हैं मंगल सूत एक उधारण ह उस पर आगात हो सकता है मैं वापिस हाथ जोड़ कर कहूंगा कि इतने बड़े ओदे के चीफ एग्जेकेटिव इस देश के मानने पदानमंत्री हम सबके पदानमंत्री उन्होंने सीधा उलंगन किया है सीधा उलंगन किया है 9223 जो किसी रूप से धर्म के आधार पर कोई वक्तविय अलाव नहीं करता है चुनाब के वक्त नंबर दो चुनाब आयो के बार-बार बारम-बार K कुलंगन है उसका आखरी सरकुले 2024 का वो भी ये कहता है कि किसी रूप से परोक्ष हो या सीधा हो आप धर्म के आधार पे ऐसा कोई आक्षेप या एक संकेत आत्मक रूप से भी आ तो सीधा है नहीं कर सकते नंबर तीन उन्होंने भारतिय संविधान की अस्मिता पर आगात किया भारतिय संविधान एक गौरफशाली संविधान है जो बॉम्माई केस के पहले से कहता है पहले से कि धन्मिर्पेक्ष्टा पंत्मिर्पेक्ष्टा हमारे संविधान के मूल धांचे का एक अभिन अंग ह मूल धाचे का अभिन अंग होने का मत्तब होता है कि सम्विधान संशोदन द्वारा भी उसको आप नहीं बदल सकते हैं अगर ये बात है तो आप सम्तल जमीन के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड गंतंत्र लोकतंत्र के लिए डिमोक्रसी ये सब एक अभिन अंग है मूल धाचे के आप इस प्रकार के आपसी व्यमनत्स्य के वक्तम्यों द्वारा इसको बिल्कुल नॉन सम्तल नॉन लेवल प्लेइंग फील्ड बना रहे हैं और इसका इलाज सिर्फ चुनाव आयोक के पास है इसलिए जो आप और मैं कह रहा हूँ ये कि इसमें भारत की सवाल है हमारे समविधान की सवाल है हमारे पधानमंत्री के पद की सवाल है हमारे चुनाव आयोक के सवाल है इसलिए आप वो सब जो करते हैं, जो आम आदमी के विशय में करते हैं, वो प्रतिबंद आपको लगाना पड़ेगा, चाहे कोई कितना बड़ा हो, चाहे कोई कितना छोटा हो, ये देश के एक सामविधानिक अस्मिता का प्रश्ट चिन्न है, पर प्रश्ट चिन्न है, तो य उफिशल हेंडल्स में, गुजरात में विशेश रूप से वो सिर्फ धर्म की बात करते हैं, हमने फोटो दी हैं, आप उफिशल हेंडल उठा के देख लीजिए, उसमें सिर्फ धर्म के चिन है, हम एक गौरफशाली देश रहे हैं, मैं गौरफशाली हिंदू हूँ, यह गौ यह हमारा दूसरा याचिका है, विस्तार से हैं, फोटों के साथ हैं, व्यापक हैं, यह उनी प्रावधानों का उलंगन है, जो मानने प्रदान मंत्री ने अपने पहले बारे हमारी कंप्लेंट के विशे में किये हैं